आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है tracheids are different from other tracheary elements in which way. अब हम देख रहे हैं, हमें कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं। तो बेसिकली ट्रैकरी एलिमेंट्स होते क्या हैं, डिस्कस करते हैं। तो अब हमें पता है कि जो हमारा जाइलम होता है, जो कि कंडक्टिंग टिश्यू है, जो कि बेसिकली सैप कंडक्ट करता है, वो दो टाइप ऑफ सेल से कंपोज होता है। एक में आ गए हमारे ट्रैकरी एलिमेंट्स और दूसरे हो जाते हैं हमारे जाइलम फाइबर्स। तो ट्रैकरी एलिमेंट्स में अगेन हमारे दो आ जाते हैं, एक हो जाता है हमारा ट्रैकीड्स और दूसरा होता है हमारा वेसल्स। अब एक्सप्लेन करने के लिए दो डायग्राम्स हैं, जिसमें कि एक हमारा ये है वेसल्स और राइट हैंड साइड वाला है हमारा ट्रैकीड्स। अब दोनों में कुछ डिफरेंस है। क्या होता है कि दोनों ही सैप कंडक्टिंग होते हैं, हमें पता है कि दोनों ही इलोंगेटेड सेल्स हैं। उसके अलावा दोनों में ही जो एंड्स होते हैं वो क्लोज होते हैं। जाइलम के सभी सेल लिग्निफाइड भी होते हैं। तो अब इसके डिफरेंस की बात करते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन बोल रहा है दे लैक न्यूक्लियस। डेफिनेटली हमें पता है जो हमारा जाइलम टिश्यू होता है वो डेवलपिंग स्टेजेस में तो लिविंग होता है, बट ग्रेजुअली जब वो मेच्योर हो जाता है कंप्लीटली तो सेल जो हो जाते हैं वो डेड हो जाते हैं, देन दे लैक न्यूक्लियस। तो डेफिनेटली दोनों में ही न्यूक्लियस लैक करेगा, तो ये ऑप्शन गलत है। बीइंग लिग्निफाइड, दोनों लिग्निफिकेशन दोनों में प्रेजेंट होती है, तो डेफिनेटली ये ऑप्शन भी गलत है। थर्ड देखते हैं हैविंग कैस्पेरियन स्टिप्स। अब अगर लिग्निफिकेशन जब होता है तो कैस्पेरियन स्टिप की फॉर्मेशन हमें पता है, तो ये भी नहीं होगा। नाउ इम्परफोर, इम्प, बीइंग इम्परफोरेट। अब देखते हैं जो हमारे ट्रैकेड्स होते हैं उसमें इस तरीके के पिट्स प्रेजेंट होते हैं, और ये जो ये, ये वाले दीज आर दी पिट्स, और ये जो पिट्स होते हैं ये कवर्ड होते हैं लाइन से, जिनको बोलते हैं हैलो, एक टाइप की बाउंड्री होती है, इसीलिए इन्हें बोला जाता है बॉर्डर्ड पिट्स। वेयर एज जब हम बात करते हैं हमारे वेसल्स की, इसमें जो दो वेसल्स की कनेक्टिविटी होती है, एक हमारा ये वेसल है, एक हमारा ये होगा, यहाँ पे वेसल जब कनेक्ट होगा दूसरा, तो इन दोनों के बीच में इस तरीके के पोर्स होते हैं जहाँ पे ये दोनों का कनेक्शन होता है, जो अलाउ करते हैं कि लेटरल कंडक्शन भी हो, तो वो सिर्फ हमारे वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं। तो ऑप्शन 4 इज करेक्ट।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।